हेलो मॉम्स, एक बार फिर से आप सभी मॉम्स का स्वागत है इस वीडियो के अंदर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pregnancy के इस सफ़र में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा मिथ है, कंफ्यूजन है। कुछ लोग बोलते हैं लगाना चाहिए, कुछ लोग बोलते हैं अवॉइड करना चाहिए। तो क्या गर्भावस्था के दौरान mehandi का उपयोग सुरक्षित है, यानी क्या pregnancy में आपको mehandi lagana chahie ya nahin, बाल में भी और हाथ में भी। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आपको mehandi lagana chahie कि नहीं, और अगर लगाना है तो कौन सी mehandi का इस्तेमाल करना है, वहीं mehandi लगाने से क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, वो भी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है और आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। और शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए pregnancy से रिलेटेड सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पाने के लिए। देखिए, गर्भावस्था के दौरान बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम होते हैं जैसे कि गोद भराई, जिसमें गर्भवती महिला को सजना संवरना पड़ता है। जब बात सजने संवरने की आती है तो mehandi को कैसे भूल सकते हैं। अब आप सभी के मन में सवाल आ रहा होगा कि mehandi lagana सुरक्षित है, सेफ है या नहीं। तो इस सवाल का जवाब आज इस वीडियो में हम देंगे कि गर्भावस्था में mehandi का इस्तेमाल किया जा सकता है कि नहीं और कौन सी mehandi इस दौरान सुरक्षित है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और डिटेल में हम जानेंगे। सबसे पहले बात करेंगे क्या गर्भवती महिलाएँ mehandi का इस्तेमाल कर सकती हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। गर्भवती महिलाएँ mehandi का इस्तेमाल कर सकती हैं या नहीं, इस पर शोध की कमी नहीं है, बहुत सारे रिसर्च किए गए हैं। हाँ, ऐसा माना जाता है कि नेचुरल यानी ऑर्गेनिक लाल mehandi काफ़ी हद तक सुरक्षित हो सकती है, लेकिन इससे कुछ संवेदनशील लोगों को एलर्जी होने का भी खतरा, यानी जो सेंसिटिव लोग हैं इससे उनको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। ऐसे में सेंसिटिव महिलाएँ इस संबंध में यानी mehandi लगाने से पहले अपने डॉक्टर की सजेशन ज़रूर लें। और अगर आप डॉक्टर की सजेशन पे mehandi लगा रही हैं तो बाज़ार में उपलब्ध केमिकल युक्त mehandi को उपयोग करने के लिए बचें। इसमें मौजूद केमिकल गर्भावस्था पर नकारात्मक असर डालता है। अगर इस दौरान पूरी तरह प्राकृतिक mehandi नहीं मिल रही है तो इसका उपयोग करने से बिल्कुल बचना चाहिए, यानी इसको अवॉइड ही करना है। आप बात करते हैं क्या गर्भावस्था में pregnancy में हाथों पर mehandi lagana सुरक्षित है। गर्भावस्था के समय हाथों पर प्राकृतिक mehandi lagana सुरक्षित हो सकता है, यानी नेचुरल बिना केमिकल वाली। हाथों पर ऑर्गेनिक यानी केमिकल रहित, यानी जिसमें केमिकल ना हो, mehandi लगाने से गर्भवती और गर्भवती शिशु को किसी तरह का कोई भी खतरा होने की गुंजाइश ना के बराबर होती है। इसी वजह से हाथों पर mehandi लगाने को सुरक्षित माना जा सकता है, बट ओनली नेचुरल।
अब बात करेंगे क्या ड्यूरिंग pregnancy यानी गर्भावस्था के दौरान बालों पर mehandi lagana सुरक्षित है? जी हाँ, गर्भावस्था के दौरान बालों पर प्राकृतिक mehandi यानी हीना लगाना सुरक्षित हो सकता है। mehandi को गर्भावस्था में बालों की देखभाल के लिए लगाया जा सकता है। इस समय रसायन युक्त mehandi को यानी केमिकल वाली mehandi को लगाने से आपको बचना है, क्योंकि इससे गर्भवती के स्कैल्प और बालों को नुकसान पहुँचने का जोखिम ज़्यादा होता है। इस नाजुक समय में बालों को कलर करने के लिए किसी भी केमिकल युक्त रंग यानी डाई का इस्तेमाल करने से आपको बचना है। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया था तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अब बात करेंगे कि pregnancy में कौन सी mehandi सुरक्षित होती है। pregnancy में ऑर्गेनिक mehandi lagana ही सुरक्षित होता है। इस दौरान ऐसी mehandi का उपयोग करें जैसे हीना के पत्तों से बनाया गया हो। उसमें किसी भी तरह की मिलावट होगी तो केमिकल की वजह से रिएक्शन हो सकता है। आपको ध्यान देना है कि प्राकृतिक mehandi का रंग कभी काला नज़र नहीं आता। अगर आपकी mehandi लगाने के बाद काला रंग छोड़ती है या कुछ देर बाद उसका लाल या नारंगी रंग बहुत गाढ़ा हो जाता है तो समझ लें कि वो प्राकृतिक mehandi यानी नेचुरल mehandi नहीं है, उसमें केमिकल है और आपको ऐसी mehandi से बिल्कुल बचना है, हाथों के लिए भी और बालों के लिए भी। अब बात करते हैं क्या काली mehandi का उपयोग गर्भवती महिलाओं के लिए सुरक्षित है? नहीं, गर्भावस्था के दौरान काली mehandi का उपयोग करना असुरक्षित होता है। दरअसल काली mehandi में पीपीडी नामक केमिकल कंपाउंड पाया जाता है जो गंभीर एलर्जिकल रिएक्शन का कारण बन सकता है। इसी वजह से pregnancy में आपको काली mehandi का उपयोग करने से बिल्कुल बचना है। अब बात करते हैं कि गर्भावस्था में mehandi लगाने से क्या-क्या आपको साइड इफ़ेक्ट्स यानी क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। तो pregnancy के समय पूरी तरह से प्राकृतिक mehandi का इस्तेमाल ना करने से बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं और वो क्या-क्या हैं। सबसे पहले एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, यानी pregnancy के समय त्वचा अधिक संवेदनशील होती है। ऐसे में केमिकल युक्त mehandi का इस्तेमाल करने से एलर्जी होने का जोखिम बना रहता है। इसके लिए केमिकल युक्त mehandi में मौजूद रसायन को जिम्मेदार माना जाता है। कुछ संवेदनशील लोगों को प्राकृतिक mehandi से भी हल्का एलर्जिकल रिएक्शन हो सकता है, इसलिए डॉक्टर से सजेस्ट ज़रूर करें। अगला जो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है आपको वो है कैंसर का जोखिम। अगर शोध की माने तो pregnancy के समय बालों में केमिकल युक्त mehandi लगाने से कैंसर का जोखिम बढ़ जाता है। दरअसल जो केमिकल वाली mehandi होती है उसका रंग व mehandi में कैंसर का कारण बनने वाले रसायन होते हैं। इसके कारण बार बार mehandi का इस्तेमाल करने से कैंसर होने का खतरा बढ़ जाता है।
अगला नुकसान आपके भ्रूण को यानी बच्चे को हो सकता है। एक रिसर्च में बताया गया कि mehandi को इंजेक्शन के रूप में गर्भवती जानवरों को देने से गर्भपात हो सकता है। इसी आधार पर शोध में कहा गया कि महिलाओं को mehandi का इस्तेमाल बहुत ध्यानपूर्वक करना है, अन्यथा इससे आपके गर्भ में पल रहे शिशु को नुकसान पहुँच सकता है। अब बात करते हैं गर्भवती महिलाओं को mehandi का उपयोग करते समय क्या-क्या सावधानियाँ करनी है। गर्भवती महिलाओं को mehandi का उपयोग करते समय कुछ खास सावधानी बरतने की आवश्यकता है। इससे गर्भावस्था के दौरान होने वाले नुकसान से आप बच सकती हैं। तो pregnancy में शुद्ध प्राकृतिक mehandi का ही इस्तेमाल करना है आपको, मार्केट वाली केमिकल वाली mehandi का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर त्वचा अधिक संवेदनशील यानी सेंसिटिव है तो mehandi को लगाने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। बालों पर mehandi लगानी है तो स्वयं लगाने के बजाय घर के किसी मेंबर की हेल्प लें। mehandi लगवाने में अधिक समय लग सकता है, इसलिए इसे लगवाते समय आरामदायक अवस्था में आपको बैठना, जिससे आप अनकंफर्टेबल फील ना करें। बालों की mehandi को धोने में थकावट महसूस हो सकती है, ऐसे में बालों को धोने के लिए पति की मदद लें या किसी कुर्सी पर बैठकर बालों को आप आराम से धोएं या घर के किसी मेंबर की हेल्प लें। mehandi को लगाने के बाद जलन हो तो उसे तुरंत आपको धो देना है। अगर किसी को गर्भधारण करने से पहले भी mehandi से एलर्जी होती है तो गर्भावस्था में इसका इस्तेमाल आपको बिल्कुल नहीं करना, बिल्कुल अवॉइड करना है। तो mehandi गर्भावस्था में महिलाओं के लिए कितनी सुरक्षित है और कितनी नहीं, इस वीडियो को देख करके आप समझ ही गए होंगे। I hope इस वीडियो में जो जानकारी मैं आपको देना चाहती थी वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। साथ ही जो कन्फ्यूज़न था mehandi को लेकर के कि mehandi लगानी चाहिए कि नहीं pregnancy के दौरान, वो भी आपका क्लियर हो गया होगा। सेंसिटिव है तो डॉक्टर का सजेशन ज़रूर लें और mehandi को अगर ज़रूरी ना हो तो ना लगाएं, अवॉइड ही करें, क्योंकि आफ्टर ऑल आपका बच्चा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपकी कोई राय है, सलाह है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं।